नमस्कार, आपके अपने चैनल Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोगों के द्वारा मेरे से प्रश्न पूछा गया था कि गंगा बड़ी या गोमूत्र बड़ा। बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा, तो मैंने कहा कि मैं बताऊंगा बताऊंगा बताऊंगा, क्योंकि अब इसमें बताने वाली कोई बात नहीं है। हमारे लिए तो गंगा भी बड़ी है और गोमूत्र भी बड़ा है, यानी कि गौ माता भी बड़ी है, तो हम इसमें से छोटा तो किसी को मान नहीं सकते, दोनों हमारे लिए बड़े हैं। गंगा हमारे लिए जीवनदायिनी है, मोक्षदायिनी है, और गौ माता की पूजा से तैंतीस कोटि यानी कि सारे देवी देवताओं की पूजा हो जाती है, तो दोनों समान है। लेकिन बात आती है कि पवित्रता वाली बात, तो आज डब्ल्यू एच ओ और जो वैज्ञानिक हैं उनका मानना है कि गंगा जल में पहले जैसी पवित्रता नहीं रही। अगर उसमें गोमुख से लेके हरिद्वार तक, जहाँ से गंगा निकलती है गोमुख से, वहीं पर तक बत्तीस मिनरल पाए जाते हैं। उसके आगे को प्रदूषण के कारण उसके मिनरलों जो उसकी पवित्रता है धीरे धीरे समाप्त हो रही है, गंगा प्रदूषित हो रही है। तो यह एक तर्क है। दूसरा तर्क यह है कि देखिए गौ माता है, गौ माता से हमें गोमूत्र प्राप्त होता है और गोमूत्र से हम नहा भी सकते हैं, उसको पी भी सकते हैं और कई रोगों में वह हमारे लिए एक दवा का कार्य करता है। और गौ माता जैसा खाएगी जैसा पिएगी वैसा ही हमें उससे गोमूत्र प्राप्त होगा। यदि हम उसे अच्छा भोजन कराएंगे, अच्छा पानी इत्यादि पिलाएंगे तो अच्छा ही गोमूत्र हमें मिलेगा। तो बात वही आ गई कि हमारे पे बात है, अगर हम गोमू गोमुख से या हरिद्वार के बीच से गंगा जल लाते हैं तो वह लाइफ टाइम चलेगा, नीचे को लाएंगे तो प्रदूषण है और गाय को हम जैसा खिलाएंगे वैसा हमें गोमूत्र प्राप्त होगा। लेकिन यहाँ पर को जो मेरा अपना तर्क है, देखिए हर कोई गोमुख नहीं जा सकता है, हर कोई हरिद्वार नहीं जा सकता है। वहाँ जाएगा उसको जाना पड़ेगा, उसके बाद लाना पड़ेगा, कई समय तक उसको अपने पास गंगा जल रखना पड़ेगा। लेकिन गोमूत्र हमें सुलभ है, हर जगह पे हमें गौ माता मिल जाती है और हम उससे गोमूत्र ले सकते हैं। और यह हमारे सामने देखने में आता है कि किस गौ माता ने क्या खाया। आज के समय में बहुत बड़ी बात है, भले ही इसमें बहुत से लोग विवाद करेंगे, लेकिन ये विवाद में इसकी कोई ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर देखा जाए आदमी की परिस्थितियों के हिसाब से उसके लिए गोमूत्र बहुत बड़ा है, क्योंकि गोमूत्र उसको हर जगह पे सुलभ है और गंगा जल के लिए उसे दूर जाना है। बात एक ही है, दोनों समान है, ना कोई बड़ा है ना कोई छोटा है, लेकिन आदमी की सुलभता के हिसाब से आज के समय से के हिसाब से तो गोमूत्र मेरे नज़रों में बड़ा है। आप गोमूत्र का इस्तेमाल करिए, गोमूत्र से कई रोगों का नाश होता है, चर्म रोग इत्यादि में उससे बड़ी बड़ा लाभ मिलता है। बच्चों की बुद्धि के लिए एक एक चम्मच उसको खिला दीजिए, बच्चों की बुद्धि मिल बढ़ती है। बुजुर्ग लोग हैं या युवा लोग हैं या कोई किसी भी उम्र के लोग हैं, एक एक चम्मच गोमूत्र से बुद्धि का विकास तो होता ही होता है। और भी कई प्रकार के लाभ है। शुद्धता हमें अगर आप देखते हैं जो मासिक धर्म में महिलाएँ रहती हैं तो उनके लिए गोमूत्र शुद्धता करने शुद्ध करने का एकमात्र कारण होता है, जहाँ पर ये माना जाता है। उन लोगों के प्रश्न का ये साफ सा जवाब है कि दोनों समान है, न गंगा बड़ी न गंगा भी बड़ी है और गोमूत्र भी बड़ा है, गौ माता भी बड़ी है। बस देश काल परिस्थिति के अनुसार से हमारे लिए गोमूत्र बड़ा है, क्योंकि हम हर समय के लिए गंगा जल के लिए हम गोमुख या हरिद्वार नहीं जा सकते हैं। तो आपके प्रश्न का जवाब मिल गया होगा जिन लोगों ने भी मुझसे पूछा था। तो यही आज की जानकारी थी। जानकारी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, आगे बढ़ा के शेयर कर सकते हैं और मेरी जानकारी, मेरा चैनल अच्छा लगता है तो इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए घंटी नुमा बेल आइकन दबा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण।